जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में सुरक्षा बलों ने तीन आतंक्यों को गिरफ्तार कर लिया है तीनों हाल ही में आतंकी संगठर लश्कर ए टाइबा में शामिल हुए थी इनमें से दो की पहचान जाकिर एहमद भट और आविद हुसेन वानी के तोर पर की गई है पकड़ गुरुवार रात इनकी एक तस्विर सोशल मीडिया पर वाइरल हुई थी इनमें ये हातों में बंदूक लिए नजर आए थी कुपवाडा के एससपी शिरी राम अंबारकर ने बताया कि आतंक्यों के कुपवाडा के लोलाब घाटे के जंगल में छिपे होने की खूफिया सूचना मिली थी इसके बाद गुरुवार की सुभह सेना की 28 रास्टे राइफल और जम्मु कश्मीर पुलिस ने इने पकड़ने के लिए संयुक्त अभियान चलाया इस दोरान हलकी गोराबारी भी हुई लेकिन सुरक्षा बलों ने घेराबंदी कर तीनों को जिंदा काउ में लशकर ए ताइबा के चार ओवर ग्राउंड आतंकियों को पकड़ा था इनकी पहचान मुजफर एहमद ड्यार मुदासिर एहमद लौन यूनीस वाजा नजीर एहमद शेक के तोर पर की गई थी शिरिनगर से फिर्दोस कादरी की रिपूरु देखे इसमें कल इनक अपने घर पर फोन करके बताय था कि ये उन्हें माफ कर दे और टर्रिजम के रा पर ये लुग चले गए थे इस इंफर्मेशन के आते साथ ही इनके घरवालों को हमने कॉंटक किया और हमारी जो सर्विलन्स की टीम है उन्होंने इनका ट्रेकिंग स्टार्ट किया आज इनको हिरासत में लिया गया और इनके साथ में जो इनके पास में जो हतियार थे वो बरामत किया गया ये जो पूरी कारवाई है ये टाइमली होने की वजह से इन लड़कों का फर्दर जो टेर्रिजम में जानी का जो रास्ता था वो रुग गया ये एक मेसेज है ऐसे सारे लरकों को जो कही न कही फेंस सिटर से ऐसे ही लेटेश को पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट एंटर्प्राइब